अगला लेक है बर्फ टकियां चोटियां दी आभाव जदों वी सीत रुत दा आगमन हुंदायत अखबारां रसालियां आदवे चप दियां बर्फ नल्टकियां पहाडी चोटियां दियां तस्वीरां इना दी शुबानू चार चन लगा देन दियां इस बेयंत कुद्रत दी अद्पुत सुंदरता जिनू टुक में शब्दां विच ब्यान कर सकना संभव है नू पर्बतां दी चांदी रंगी दिक होर वी विलखन बिना चड़ दिया जापता हुंदाय जमें उस अधिक परंपुर्ख ने टेर सारी चांदी पिगला की इना अंबर चोंद या टीसियां ते डोल दित्ती होँद ते पर्बतां दी ये सफेद लिश्कमी नुहार सेलानियां दी अकर्षन दा केंदर बन्दी वी आमी विखी जांदी है लोग की वहीरां कातलां दे ने बर्फां दे नजार्यां दा लुथ्फ लैंड में चोटियां दी खिंडरी चांदी उत्हूंदी होटलां दी स्रामा आदवाले आंदी वी चांदी बना दिए उन्ज बगैर बर्फ वाले सुर्माई जंसलेटी पहाडवी या तरियां दत्यान अपने वल्केच दे तबतीराने पर बिना शाकिस बग्गे चलकारे दी बात कुछ हो रही है इसे तरह जदो बंदा जिन्दगी दे कालियां तो तोलियां दे पड़ावल वद्ध है तब ताब इदी सोबादी भी नहीं चली जाने बशारते मुड़ों येदे प्रती नजरिया ठीक ते सकार आत्मक्रियां हो उन्जी कुवेरता जदो बंदा अपने काले के सामवेच चुटे पंदी चांदी रंगी चमक वेखदा है उन्हें शायद हाले सूचिया नहीं हुन्दा कि जही वस्था उत्ते भी ओनी सी फिर होड़े होड़े जदो इपो लेखा यकेंच तब्दील होन लगदा है ते तोड़यां दी गिंटी निरंतर वद्धी चली जन्दी है किसे देले ये उदासी दा कारण बंदी दे सौंदी है जिंदगी दी शाम वर्गाय सास होन लगदा है अजया वापर नासल च उचितता नहीं जापदा जीवन दाए पहलू तक कई तरा नाल इक नमय युगदी शुरुवात वर्गा होन लगदा ये बुड़े पेदी जवानी दा समा होन लगदा जदो बंदे दे जियों टांग वेच बहुत सारियां प्रतक तब्दीलियां हो दिया हन सदारन तोर ते चर्ट पामे जवानी दी मानलन दे हन पर बुड़े पेदी जवानी दापड़ा निवेकला ही तलिस्सम होन रह जिसनू नजर अंदास्ता उपकाई नहीं किता जा सकता संसार दियां कई उच पाए दियां लबता प्राप्तियां ते रचनावाई से उमर दी ही देन हन परेवी निस्चे ही मनन योग होएगा के विला बहुत सुहावना बनदा ता दा जदो इस प्राप्ति खातर जवानी समय रा पद्रा किता गया होए जिवें आमी किसे वज़ुर्ग दी वदिया से रहनी बैनी ते सोने संजीदा व्यार नुवेके तिपणी कर दिती जान दिया के जापदा बंदे ने जवानी वदिया बताईया उदे पिछोकरते चात मारियां पता लगेगा के मजूदा दशा होंदा सबब उस वलो निरंतर कीती गई करडी मेनत चंगे असूलांते पैराते कई किसम दे प्याग होंदी हां समझो के इस पकदी नी चार पंच दहा के पैलना रख देते जान दिया किसे दी खुराग सौन जागन दा नेम कामते अराम दा टुकमा संतोलन एथो ताके मंच कारबना के रंदी विचारां दा रंग रूप कोई फुरने जिना मननों के विलिक लंगे वज्जोई वर्तिया होवे वी बंदे दी शक्सियत नूँ पर बावत करदे रंदी हां हरीक गल अपनी अधिक जी चाप छड़ दी चान दी है परसे दमरीक की लेकत माक ट्वेन ने तैतो तक यह कि जे असी जनम समय असी वर्यांदे हुए ते सजे सजे अठारन साल दी उमर वलवदी है ता जिन्दगी किते वद खुशियां पर ही हुएगी इस बारे जे विचार करन लग जाईए तक किन नहीं अजय कारण लब पहन देने जो जीवन देस पड़ानू सुखद राचकते चंगेरियां प्राप्तियां करन लई एक सुनेरी मौके वर्गी रंगत देके इस तेले एक दुरलब अवसर दा खिताब जाईस ठहरा देने जिवें पहला एक निकाज पौदा हुन दे फिरो समापाके एक फुल फालते ठंडी चांद इन वाले रुखदी शकल इक्तियार करलें दे तक करीवन हो जाई ए बंदे दी अवस्ता हुन दे बंदे कोल वन्स वन्ने हाला थंडा के तजर्बे दी बेहसा पुंजी जमा की हुँडिया ए उस सर्माएदी सुच्च जी वर्तों करंदा मौका हुन आम तौरते वे डेरी उमर दा सबंद गंबीरता दे बहुत स्यान पनाल जोड़े आ जंद है पर कदे क्यास आराई गल्त वी सिद हो सकना है इते एक अखी वेखी कटना चेते आ रही है एक चिटे के साँ वड़ी बीबी के दुकान ते आई दुकान दार ने अपने वलों तो शायद बड़े सतकार नाल पुछ जी आएगा की लेना माता जी परो माता जी ता गुशेच बोली मैं तानू माता दिस नहीं साच चाहिए के संबोधन दे प्रतिये प्रतिकरम के से संजीदा बंद दे नुदा बिलकुल नहीं सोब दा खोर किन्ने कुछ दे नाल अपनियां प्राप्तियांनू मानना इक खोर नवे जीवन दा मुड जो किन्नियां ही होर सफल तामाती कुछ चंगेरा वाप्रण्दियां संबाव नामा उजागर करदा हुए इसे वडेरी उमर दे हिसे वर्यांबदी इक नेम वेची काम कर दे रहां तो चुटका रहा थी मुकमल अजादी समझो के यह ताउं वस्ता हुंदी है जिस बारे आख देने पला थी या मेरा चर्खा टुटा जंद जाबन चुटी बहुत खुश गवार हुंदी है तर देले किन्नाई शौक ते काम मजय हुंदेने जिडा बंदा समेदी काट कारण पूरी नहीं कर सक्या हुंदा पर हुण इक की करके हो कीत्ते जा सक देले इस उमर तक बच्चेवी आम तोरते वड़े होके आपो अपने कम्मा कारांच लग जुके लेले इसले हर कोई अपने पसंद मुताबक लिखन पड़न चितरकारी याद करन कोई नमी पाशा सिखन कोई पसंदी दा पत्तर विहार कोर्स करन चु समा लगा सकदे इक जग्या सूदे लई किन्ना कुछ नमा करनते सिखन वड़ा होंदा है कुद्रदी संगत इच बे फिक्री नालवदेरे समा बतीत कार सकना बागबानी दाच्चा पूरा करना जब पंचियां तेवन देवतीरेनू गो नालवे खद्यन करके खुशी लेंदा विलावी उन पर जीवन दाए पड़ा बंदेनू ज्यादा व्यस्त राख सकते हैं उस सारू ते साथ काम विच मगंडैन वाले ती लईता नौबती भी आजांदी हैं के समें दियान के आसी तंगी भी हो जांदी हैं पर जयरुजे मियां तो उप्चिदी संतुष्ठी दा मुलनी पाया इस दोरान की ते जांदे वातू किसम दे पर अर्थ पूरंकां बंदे दे व्यक्तित्तवनू इक अपूरव रंगत दे के होर दिलकश बना देन्देने। इस ग्रह ते जीवननू बेतर बनावनवेचे सुमर्दे बंदेयां दा बहुत योगदान हुन्दै। उन्जवी जदों सी इस तर्थी ते विच्चरदियां सारियां जुना जो तम्मने जानेयां तकुछ तौर तरीके जये हुने वी चाही देने जो कटो काटे स्तात दी पुष्टी कर दे हुन। गुरु अर्जन देवजी दा फुर्मान है अवर जोन तेरी पनहारी इस तर्थी में तेरी सिकदारी। हर कोई अपने वड़े हुनदा नंद पांद पांदे तरीक्या राई मान सकते। दाधा दाधी जननना नानी बणदा सुबा आगली बंदेन। ए सुमरे परापत हुन्दै। ते येके इनना नेत जर्भा मापे बणन नाणू किते सुखाला रोचकते चिंता मुक्ती वडा मन्यांगे। ये सुमर्च बालांदी संगत बंदेनु मुर्बचपन्दी अंगलियांच फेरा पौन वर्गाय सास करवादन दिया। बच्या मल्लू आपणे नाना नानी जा दादा दादीच प्रक्टाया जान्दा विश्वास बजुर्गां दे स्वय मांच बेयंद वद्धा करवादन दे समझोन अंदर सुत्ते पै निक्के बच्चेनू जगा के फेर तो नच्चन टप्पनला दन्दा। वैसे बंदेनू कोशिर सदाई करने चाई दिया कि अपणे अंदरले बच्चेनू कदे अंगोलया की ताई न जावी। सोच अपनायां ही अपनायां भी रोग रहत जिन्दगी दिले काफी हथ तक रा मुक्णा होंदे समुध मिल्दे रंदे हल। अंतर आश्ट्री परसिद्धी प्राप्त द्वडाक बाबा फोजा सिंग्वी एसे यतात दिज्योंदी जागदी मिसाल हल। एक खोर मौक्णावी बंदे नू अपने वड्डे होंदा माण मत्ताय सास देवांदाय। जदो कोई पाणी बिजली जे टेलिफोन आद दा बिल जमा करवाना होई। एक ता बहुत सबकारनाल वक्री कता अच खड़े होंदू अख्या जांदाय। ते उन्ज वड्डे आंदे काम ने बेड़नू पहल भी दिन दे हल। ते तुसी मेट्रो रेल्ज सफर करन समय खड़े होता कोई नौजवान बच्चा जा बच्ची लाजमी तो अनू अपनी सीट पेश करन दे उठकांदा। तुसी पामें बैठो जाना पर देश ते वार्सा देवतीरे चेना सुचा जते ते तहसीब तो अड़ी रूनू पुल कित जरूर करन दिया। हर समय बाइज़त संबोधित किता जंदाय जमें माता जी, आंटी जी, अंकल जी, बाबा जी, पापा जी आद। कोई दो-चार नौजवान नेड़े बैठी होन तो अड़ी मौझूदगी ओना देविहार नू बहुत सोज सलीके वड़ा बना दिया। बंदेनू चेते अंदारंदाय कि वो एक जिम्मे वार अवस्था थे पुझ चुक है। बससा रेल गड़ियां ते हवाई जहाजा विच वी वड़्यां दे लई कि राइच छोट मिल दिया। इवी मानदाई हिस्सा है कि तो अनुएन ओही सुहुलतां काट खर्चा करके उपलब्द करवयां जा रही हैं ने। मजूदा समेच पार्ती रेल नेता औरता ले अठवंजा साल दे उमर तों कि राइविज पंजा प्रतिशत छोट देती होई हैं जदके आदमियां लेई सट साल तों चाड़ी प्रतिशत। कई सेर गाहां ते बजुर्गां दे लेई विशेश तों ते कई किसम नियां रायता मजूद हों दियां पावे के जे बंदेनू शौक होवे ते उदा दिल करे ता पहलां दे मुकाबले वो देरे समा ते साधनाद होन करके काट खर्चेच को मन लेई जा सक्राएं अजे मोक कियां दे सेर सुपाटे मन वी कदुती सकून ते ताजगी नाल लब्रेज करदन देन। उपरोकत सारियां गल्लां तो इलावा होर भी बहुत गल्ला होंगियां जोदों जीवन काल दे इस खूप सूरत पड़ा अनु मानन दा सबाब बंदा हुईगा असल च उमर भी बहु किन्ने उखे रहानु पार करके जोदों मैदानाच पुझ दैता सुखदा साल अन्दा हुईगा एन उसे तरा जीवन देस मुकाम ते पुझ के बंदावी समझोईक अनंद मही दशा दे सोज सुआद ठैराओ ते ठंड़क नु मान सकते होर ता होर संज समे अकाशीन टैल द फिर दे बदलांदी दिख ते वपिंतावी कुझ उपरी ते नवेत्पली हम दे है ए रंग वरंगी चतरकारी वेखन दावसर तापत होना वी ता बड़ी सुपागी बात है धन्वार अगला लेख है ते होन रेल गडियां मेच वी टीवी अपनी सेली चिक ही नाल मेरी वाक फिर तक्रीबन चार कुझ दहा के पुराणी है वाम तोरते बहुत गंबीरते शांती नजराओं दी है अपने फर्जांपती जागरूप पे वतन प्रस्ती रग जजबावी बहुत हैं सोच अजोकी जयोंग शैली दे टंगाविट देजी नालारेया तब देलियां में बार उनुसला देती हैं कि हर मसले बारे फिक्रमंद होके अपने मांते ना बोज ना पाया करें परसल्च अपने मूल सुबानों एकदम बदल के रख देनां कई वेर बंदे दे वसों बार दी गल हुंदी हैं ना समवेदन शील तो बिलकुल पावहीन बन जाना कोई सौखा काम नहीं उन्ज चिक्की दे साधा ते स्पष्ट गलबाद करंदे तरीके ने मैंनो सदा पर बावत कीता हैं कोज अर्शा पहला चिक्की दी तीदावया एक दुराड़ी शेयर वेच हो गया है उन्हों अपनी बेटी करके कदे कदाई रेल गड़ी रही उसकोल जान दी है गड़ियां तो उखे कई जान दी हैं पर चिक्की दस्दी है कि उन्हों जे संभव होई पाव के जे टिकेट म गौंदी है जिस सदका मंजिल ते पॉंचना कुछ सौखा हो जान दर हो आख दिया कि श्तावदी एक्स्प्रेस ने फासले इकटा देते हैं चिक्की ये टिपणी अकसरी कर दें दिया कि उन्हों ता इस गल्दा मान है कि साड़े देश विच्वी इनिया वदिया गड़िय चल दिया है उन्हों पिछे जे एक दिन ची की आई चेरा बड़ा उदास ते उतरिया जया कारण फुच्छन ते आख्या मैं हुने एक दिन अख बार्च पड़िया है कि श्तावदी गड़ी हर सुवारी दे लई एक लसी डी टीवी लगां दी योजना बढाई गया फिर इ क्यों इस ची की समस्या उसी नी पसांद कर देता अपना टीवी बंद रखो ते बैठो रामनाल मेरी कोशिश सी के ची की मुर्के निश्चन्त होके खेड़े चा जाए इही ता चेंता खा रही है कि में बैठो रामनाल जोदो तो अडे नाल बैठी सुवारी को प्रोग्राम बेखरी होएगी पामे तो अनु अवाज ना सुनाई देवे फिर भी ओथे चाल रही तो सुवीर्था तो अड़ी शांती ची विगन पाई सक दिया ना ते फिर कुछ सोच के ची की अगे बोले मैं आता पते कदे वीरियो वाड़ी बस चुए नी बेंदी कि हुन जीनू मैं इन्नी वदिया गड़ी समय दी सहां होते भी ये मुसीबत हों गालता है सही मैंनु ची की दी दुविदा समझ आ रही सी बिलकुल है मसा ता बंदा चुक चुपीते बैठा कुछ सोच रहा हम दै कदे अपने ख्यालां दी लड़ी नू किसे तर्तीप चु प्रोंच मगनूं कदे कुई अपनी मनपसंद किताब अख़बार जा रसला पढ़ रहा हम दै किसे नू दोड़ी जारे गड़ी दी खिड़की विचो नजरी पैंदे रुख फुल बुटे याद किसी वर्दान वर गी पास देगन दे नू ते कोई रबदा ना लैंच मुस्रूफ हों दै यह परतीत हो रहा है जो मेरे रेल गड़ी च टीवी लगा के कोई साड़े हात खोन जा रहा होगी। मैनू तो इस गड़ी च जाना वी चड़ना ही पैना चिकीने मांदी पड़ा असकड़ी। खमोशी दालंता असल च मेरे मांदी भी बेहत पसंद दीद्धा वस्ता है। अपने अंदर कणी हल चल हुंदी है। इस हालत विच अंदरला रोणत मिला पूरे जोबन ते जो हुंद है। अजयी समय मैं अपने मांदी गाल सांजी कर दे आ थे। वो पुरोकत इपनी सुनक इच्छी की हस पई। तद ही ता अपनी दोआ दी एन्ने अस से तो चंगी दिद्धी चली आ रही है। पिछली वरी जदो मैं अपनी ती इकोल जा रही सां। मेरे पिछली सीट ते बैठे एक लड़के ने अपने मुबाईल फोन ते गाने लाला है। मेरी बेंती करंतियों अपने गाने चाटी बांद कार रहते है। बहुत स्लीक के वड़ा बच्चा सी हूँ। उन्ज कंच बुज्जा लगा के तवामी लोकी कुछ ना कुछ सुन दे वेखलाई दे ने। पर इस दलते किसे दूसरे में तो कोई दिक्तत नीं हो सकती न। ए है ता जरूरी के दू पर इस दूसरे आंदे हकांदा ख्याल रख्या जाए। तादी जिंदगी ता चंगा म्यार काइम रखना संबव हो सकता है। इवी ता सच्छा ना के मुकाबलतन हो साड़े जीवन विच टीवी, मुबाई, फोन, वीडियो ते समागमा अद्दे लगाए जाने। बीजे का शोर इस कदर वर्ट चुक है के मननू ता इस सारे कुछ दी वर्तों ते खास तोर ते दुर वर्तों तो पैयों लगते है। मैं ता कई वर सोच दियां के सारे कुछ नों होता जिंदगी विचो मन्ती करंदा वेडा आ चुक है। मान सिक ते सरीरक से तले इस सादगी ते शांती दी बहुत लोगा। चिकी अपने कुदरती सुबा मुताबक बहुत गंबीर होके समझो चेंता फिकर दी मूरती बढ़ी पैसी। कुछ रोक के चिकी फिर वोली तकनीकी तरकी चंगी जाला पर सानु तेक्नोलोजी दी वर्तों सोच समझ के संग को चुमी करनी चाही है। साधी सार्यां इस रख्यत होंद लई अजया करना लाजमी है। फुदियां जिंगे टिपणियां आमी अंता करनी चुखल पुखल मचा की मैंनु भी सोचन ते मजबूर कार्चड दीयाने। मान चे ख्याल आया कि चिकी आपका कार्च टीवी बिल्कुल ना वर गई व उबस गंबीर ते बहुत म्यारी किसम दी पड़न समगरी दी शोकीन है। उन्हें अजोक के तड़क पड़क दी योगविच वी जीवन शैलीच बहुत साधकी बरकरा रखी हुई है। साच मुझ सोच देयां सोच देयां चिकीनल हम दर्दी मैसूसों लगती। ते जक्पन लग प्या के शायद विचारी ठेक ही आखरें। अगला लेख है थे बिसकस दी चाड़ी थे चिवनां। जदों भी होश संबाड़ी थे जित्थों तक चेते हैं। कुद्रत दी वन सुवन ता पाप के फुल भूटेयां, रुखां बिर्खां, जंगल बेलियां। ते वन स वने पंचियां आधना मैंनों इक वक्री के संदा लगा रिया। इस सदा कर्षित कर दे रहें। तेना दी संगत रूनों इक दुत्ती वुलारा परदान करंदा सबब बन दीया। जदो आड़ा दोड़ा इकल ते चुपदी लिपेट छोगे, उस वक्त वी ये मनुपामात सचता ही है कि जे में कुद्रत नाल अपना मूँ व्यक्त करना हो रहें। तर लफजां दी काट बहुत रड़ करी है। कई वेरता है ख्याल भी मंच खोरू पाउन लग जांदा है कि इस बेयंत ते विचित तर कुद्रत दे कृष्मियां दी चर्चा करन समें। इस नाल बन सब्सक्राइब करना मेरे लिकरी संभव होवेगा भी के नहीं। अजे या रुचियां ते सुबा करके कार्च फुल बूटे लगाउन जो बहुत दिल्चस पी रही है। ते फिर पतानी के में मैंनों कार्च एक बिसकस दी चाड़ी लगाउन दा शौक पैदा हो गया। मेर जदों इत्थो जावां गेता इन्नों नाल्ला जाना संभव होएगा। कुछ चिर्वाद लिश्का मार दे हरी परिपत्यां वाडी चाड़ी उते बेखद खुबसूरत लाग सुर्ख फुल लागए। जिमे बेडे इच बहार दा अगमन हो गया होई। साड़े मनाचवी जाप मुहारी खेडा पार गया। समा लंग देया पताईन लगया थे उसका अर्नों छड़न दा वेडा आगया। जोदों इस से बिक्सकस दे गमले नूं चुकन दी वारी आई ता चानना होया। केता जी उत्थे टिकेरान दे हाट विट सी। उने गमले विच्चो निकल क जमें चे जड़ां पकेयां कर लेंगा सां। गमले दा थल्ला टुट्या प्यासी। इक दम ता मानू दाश्या होगया। पर फिर सोच्या के चलू चंगाई ह। उत्थे दी रोणक बरकरा रही गी। उन साड़े बच्चे वी निके सांते होवी इक वेरता अपने हान दे ग कारण उसकारवे चौन जान दा सबाब बन दार्या। तेसे सदका वड़ी होई ते फुला नाल लद्दी के बिसकस दी चाड़ी नू एक के मन अनंदत हो जाना। फिर समा पाके जदो अपना कार बनाया ता कारदी बारली कांदे नाल करके इक बिसकस दा बुटा लगा देत हो ते फुल खेड़ने शुरू हो गए ता चंगा लगण दे नाल नाल लिस्तियां कई नम्यां फो मिकावन सामने करके ठोन लाइक इक दहा के तो वड़ समा बित्तर मगरो एक बिसकस दी चाड़ी कि निके जी फुल दा रूख दा रूपक त्यार कर लें। उने दे हेठा म मुहारी सुवा चाली एक कातट दूंगे मिटी देपान्डे इविच चिडियां दे रेतन ली सुकी मिटी विपाथे रखी लिया इस आदत सदका करवे चिडियां कावां बुल बुल दुिल मोटियां, पूरियां, चीडियां, जिडियां साथ प्रण हुएं, गुटारां, कालियां, चीडियां, तोतियां ती ओर भी कई पंचियां दे आउन जान दारु जान, तब बढ़ियां ही होया सी, पर इस खे बिसकस दी रुखनुमा चाडि ने इस सावा जैनी तो बिलखन रं किता, जिवें एक बच्चा अपनी मां दी बुकल वी इस सुरख्यत मैसूस करदा, एन उसे तरह दा एसास चबीली ये बिसकस दी चाडि में हनेरियां चक्रावी चुए इन खंबावले मित्रां दी नजर कर देता, बार जरा जनावी कोई किसी किसम दा खडाक होई, जा किस लंग रहे वहां दा उच्ची हो और नी वजए पंची चाठ बिसकस दी चाड़ी वीच लुक के बैन भी कर देना, दो निकियां गौणवलियां चिडियां तर तक्रीबन हर समी इस ते बैठियां जाए इस ते फुलां दा रास चूस्तियां नजरी पह जान दियां, दे प्रतीत होएगा के वन्स वने पंचियां मेराल के कोई संगीत सम्मेलन है आयोजित कीता हुया, शैदो इस से बिसकस दा साथ मिले हून दी खुशी वेच, खीवे हुके सुरीलियां सुरां मेच गौन लगतां देना, पौफ उटाले समेवी चिडियां दी चैचाहात एक अर्शी जया महाल सिर्ज दियां, इसे वक्ते के बुलबुल आमी इस चाड़ी दी टीसी दे बैके ओध मदरों आवाज विच गीत गाती, खोर नमे देननों खुशाम दीद आखरी हुन दी है, कदी ता पास दा है जमें गारी होगे, मिठा ता हुंदा नेना दाफाल, पर स सिखनां ते हिंदी है इकाल, पावता ही है के हिबिस्कस दा एक निकाजय दर्चसदा रोनक दा केंदर बढ़ियां ही रन्दा, हिबिस्कस दे फोल जड़े अप्पे हेठां डिग पैंदेने, हरे कादे उत्ते पाईक अप्पोल लते बेहत खुब सूरत नजारा पस्तूत क कर देने, मदू मख्यां ते तितलियां सरे इस्ते द्वाले मंड्रोगियां दिखाई दे जानी है, अगस्त स्तंबर में हिन्यांदियां स्यार आतानों जुगनूवी इस चाड़ी दी संगत मान दे, एक लौकेक जा दरेश सेज देने, इस्ते कोल इकला बैठा बंदा वी इ कल्नाल कदी नहीं हुँदा, एक बिस्करस्ती चाड़ी परतीत हुँदा के पंचियानू अपने कोल बुलाओं चम्माहारता है, पर कदे जापन लाख्यांदा के मैंनू वी आखती है, आओ मेरे कुल बैठो, मेरे नल गल्लां करू, इत्थे ब्याके कुझ लिखो, फिरी ल कहानियां लिखने ही संदेश देता, एक वर्दक कमाल दी गल्ग होगी, मैं इस चाड़ी दी चाम, इस कुर्सी ते बैठी सी ता, इस वेचोई की चेड़ी आके मेरे मुड़े ते एक पल लई बैली, उस चेड़ी नू पामें को इक कुल एक लिखा ही लगया, पर मैंनू इ जाद बाणके मेरे चेतियां सदानी रस गया, इस चाड़ी हेठां बैठे हों समेट चिड़ियां के होर पंचियां में, मेरे नालिस जिल्दगी प्रती अपने रव ये बारे कई सूखम रंजा सांजियां कीतना, उन अपने शांत, संतुष्ट, सेथ मनते सोज कर पूर हों स बंदी, कई राज मेंनो समझाए, कुद्रत दे में इमांदी पालणां करनते मिल्वर्तन दे गुणां बारे किम्ने पाठ पड़ाई, मनुखनू दरपेश आरियां कई अकड़ां दा खुलासाय ना मेरे सन मुख कीता, साच मुझ इस ग्रहते वेचर दे आईस जीवननों ब अगनाल बतीप करन दे, गुर्तां को ये ना सोजवान प्रंदयां तो सिखे, एक दम हिबिस्कस दे हेटा, एक मुख ते एहल सुरोता बन के बैठेयां, इस उपर बैठेयां दो चिडियां दी वार्ता लाप सें, एक चिडि बोली, चीन चीन, मैंनो ये थे आके बेना बिल्कुल मेरा भी ये हो ख्याल है, और भी किसे किसे का अर्विच कोई निका वड़ा रुख लगया हूंद है, तरचंगा ही मैसूस हूंद है, पर फेर भी कोई टावे कारी ने जये जिते सारे जीवी साडेनाल अपना के जितांदे हूं, ए ते एसे तरांदे हूर कई जि ये नचेडियां ती हूर इनने पंचियां दी आवाजाई संभव हों दिये, वर्नाव विचारे आके कडाके दी तो पठांड जांकेण में विच किते आसरा लेंगे दी, कुछ समा सुस्तांड ले, केडी था बैंगे, पर वार विच साडे सारे जियां दियां कई तस्वीर पिच्वानों तरजी देती है, कैनों तब आमें पिच्छे खड़ी हुन दी है, पर सब तो वात्ते आने ही आकर्शत कर दी है, इस समझों के तो स्वीर दे इस मान मती चारी दा, पूरा कबजा हुन दा, असल विच छुनता इस्तरा जापन लागते है, जमें ही है बिस्कस चारी इस ग्रहते मोजूच सारी बनस्पती दुखान जंगल बेले आंदी प्रतिनिदी हुए, ते जेडे पिरंदे इस ते बहाने सडे वेडे फेरी पौन आजांदे ने, उस सारे वन जीवान दे परतीक ने, ये साब मिलके इस तरते दी सुंदरतानूं चार चान बलांद इस जीवन दी शानूं शौकत नूं पर करार रखती हुई, इस ती होंदनू भी अपने बे गर्ज तौर तरीक्या नाल थिर रखी बैठे ने, मान विच कई वेरे ख्याल आजांदा है कि इस ये बिसकस ते कीती उपकारां दा मुलता किसे हाल भी पाया नी जा सक्दा, असल जी अपने वास्ती गाल जाप दी ही ने, पर फेर वी मैं इस ता संकेतक तोर ते शुक्रिया दा करन वजों, इस ती तस्वीर अपने पहली पुस्तक जिन्दगीरी सजताज दे, सर्वरक ते चपवा दे ते, तन्वाल, परंबीर कौर दी पुस्तक रंगली वाट ते तुर जाप दे, असल्च मापे बढ़न आलों वीवाद, इस ता सुबूत सारे वड़ेवडेरियां जिनानु इसुपाग प्रापत है, दियां अक्खा विचली चमक वेहके से जी मिल जांबा, अपड़े बच्यां दी अलाद दी संगत बुजर्गान मुर्तों उना दे बच्पन इस जरीए इकता अपड़े निके होन दा वेड़ा चेते आजांबे, ते दुझा जिन्दगी दे इस पड़ा ता कपड़ें, मठा पैचका, पैचुका जोश, ते चार, कुझ-कुझ फेर तो लब पैण वर्गान बभू जांबे, ओ आपड़े पोते पोतियां जाद दोते दोतियानू कथा कहाणियां सुनोंदे, उनदी निके निके अंगलांदा हुंगारा पर दे, बुझारता बुझ दे, उनदी उंगल फार्के कुम दे फिर दे, किन्ने वद्धू जय परतीत हुंदे कमामेच, उनदी मदद कर दे ते कदे, उनदी सहायता लेंदे होई, सर्शार करनन दे हुं, इही हुलास फिर किसी समेज दो इकल दी ग्रिफ्त वेच हुंदे हम, गुजरे पलांदी मैंज एक याद बान के उनदे चेरी नू दग-दग करन लादन दे, दुझे पासे बालां दे लईवी नानानानी जा दादा दादी किसी अन्मूल्क जाने त सोना हुंदे, उनानू सब तो चंगे सिख्य कुवी मने आजान दो, मैनू अपने दादी दादा ते नाना नानी लिच्चों केवल नानी जी दी संगत मानन दा सुबाग प्रापत हुया, नाना जी ते दादा दादी जी मेरे जन तो पहलां गुजर चोके सान, नानी जी नवेकली शक्सियत दे मालक सान, शायद हर इकनो अपने नाना नाने जा दादा दे से तरह लगदे हूंदे, मुझ अम्मा जी नू मेरे नाल खास लगां सी, क्योंकि मैं बच्पन वीच काफी समावना कोल जो रही सान, अम्मा जी नू इस जहान नो रुखसत हुयां साड़ कुखें दहा के लंग चुकें यां पर उना दियां कई गलां पाइंज जेते ने जो याजी कल ई उना दे मों सुनिया हुँआँ, उना दे असूला जो यह उननी महत्ता रख देने, जदों दी आपनानी बढियां ओदो तो तां अम्मा जी निया ख्यां गलां होर वी शिदत मैसूस हुदियानी अमा जी बहुत नेक सहत देपड़ती बहुत जागरूग गंबीर ते सुझे सुझे सुबादे मालक मिठ बोलडे ती हार काम जी बहुत सुचजे ते साफ सुख्रे सान। ममी ते पिताजी दसेया करदे सानके पाकिस्तान वे छुंदया, अम्मा जी बलनों सद्धा हारी काराय देलें इस चाहेव वाकफोवेंशनाः उन्हाने अपणियां दो उतियां मेरे ममी ते मासी जी ल्गे yar अम्मा जी ने अपने जीवन काल दोरान बहुत अखे वेलेयां ते अकड़ांदा सामणां तीरज ते सबर संदोख नाल गिता। साड़े नाना जी ता मेरे ममी दे छोटे हुगें गुजर गैसन। मेरे ममा जी अपने पत्नी ते बच्चेयां समेते दरा रहे सन। बाकी परवारता सही सलामत पॉंच गया पर ममा जी इस पासे पॉंचे ने रावी ची गुवाज दे। पाव के साड़े अम्मा जी ता एक लोगता पुत्तर वी नार्या। मुसीबतान। खेड़े मते जर्ना ते उनान। मोड नाचे तारना। अम्मा जी दे व्यक्तित्तव दा अटोट हिस्सा सी। बैठ बैठी गुर्बाणी दा पाठ मूँज बानी करदी रंगे सन। अम्मा जी ने जदोवी केला खाना आख दे येता राभबुड्यां वास्ति पड़ा बनाया। मौके मोताबक थोड़े जे शब्दां वेच टुक्विंगा लाखनुचो महर सन। एक दो वार समे जा केसी होर श्यादे सन्दर बच्चोनां दे मून सुनेया। जीन। कदर नहीं वो आदमी नहीं। उस सारू कमचरुजे रहन वो इक वर्दान मन देसन। आख देसन केसेन। बहुता पैड़ा बोलन। दिल करे ता उसन। वेला आख दियो। तकरीवन सौ साल दी जिन्दगी दे चेकरले पकवेज। उनना दा तोरा फेरा काफी कट गया सी। उमंजी ते बैठे भी कोई नो कई काम सुवार दे रहन दे सन। जोदो भी मैं अम्माजी कुल जाना। उनना दा दिल हुंदा सी के मैं आउनो कुली बैठी रहा। जे मैं अनो कुलोट के जरावी तरे जाना। उना आख दे गांदा दिल वच्छडे दे मच्छडे दा दिल बाहर। अपने जुवानी दे दिनांच अम्माजी चा उकाई नहीं संतिन दे। इस नल सबंदत एक पुराणी दिना लिया आधुएंज सुनाया कर देसां। उत्तर एक वारी पुराणी वक्तांच दरबार से बंदिसार्ट सुरोवर्दी कार सेवा चल देसे। मैं भी उत्तर सेवा करन गई। दन्वार। अगला लेख है वन सुवन्नें जियोन टंग। मैं चमपा हन्जी बिये पागती जादी विद्यार्था। मेरे ममी पापा लोका देकर आमेचों कूडा चोकन दा काम कर दे है। सीमत जी आमदन होंदे बावजूद मेरे मापयानू मैंनू ते मेरे छोटे पराणू पुडा आंदा बहुत शौक है। मेरे पापा ता आमी अम्ममी नू आतके रंदेने देखना एक दिन चमपा पड लेके साड़ा ना रोशन करेगी। उना दियां जेग्यां गल्ला सुनके मैंनू होट जोश आजानता है। ति मैं पहला नलोवी वद मेनत करन लग देने है। बहुत मन करदा है कि मैं अपने मापयानी आस्सांते खरी उत्रां। ति उना देख सुकने आनू हकीकत वेच बदला। पिछले मत्याना वेच जदो मैं अपनी जमात वेचों दूजा स्थान हासल कीता तो मेरे ममी दी खुशी दा कोई आन्त नहीं सी। जेस दिन मेरी चुटी उन्दियां जग गर्मी सर्दी दियां चुटियां उन्दियां हन। तब मैं भी अपने माप्या नल कामते जान दियां। मैंनो ओना दे काम वेच हाथ बटोना बहुत पसांद है। मेरे ममी दो तिन करांच सफाइदा काम भी खर दे हन। असी आपनी कूडा इकठा करनवाडी रेडी वेच एक पासी वड़ी खुली जी बोरी रखियों दिया। इस विच असी कूडे विच्चों वेच्चन योग समान चुण के राखलां दिया। इस नल साधी कुझ वद्धू कमाई हो जान दिया। लोकाँ दी जियों शेली वेच पुराणी समया नाडवी नी तब्दीली आ गई है कि आजकल बोर्ट समान वेच्चन योग निकलांगा। आम दिना विच्च वी वन सुवने मठ्यांग्यां दे दिखावती डब्बे होंता पॉलिश किती हुई लकडी दी दिखवले सजावती डब्बे भी साडी रेडी दाशें गार बन देले। ते होर तोफियां आद्धी इनने अडंबरा नल सजावत कीती हुँदी है कि वेच के दंग रह जाई गरा। उत्तोए गल्बी था हसो हिनी जाप दी है कि जिनानों दित्ते जांदेलें वो इस सजावत नों कूडे चे सु टंच जरा चेर नहीं लांदे। उन्ज होरो कार भी की सकते ने। इनना वद्धू समानकार चे साम के रखन दी ठांक थे। पाव के सिर्फ वक्ती दिखावेली इनने वसीले थे पैसी फजूल गवावी पे जांदेले। फिर जदों तिहारां ते खासतोर ते दिवाली दे देन आजान उदो ता हदी हुन देले। तोफ्यां दे डब्यां दा कोई अंतनी रेंदा। कुछ दिन पहलां तोही पटाक्यां दा कूडावी खे लरनां शुरूर हो जानदा। ते दिवाली तो अगले दिन ता सी एक वद्धू चपकर पटाक्यां दी रेंद खोंद दे टेर, सडकां ते लोकां दे करांदियां चप्तां तो चुक के सोटां ले लगाना। हालांके पटाक्यां ना अलसबंदत किनियां बुरियां कबरां हर साल ही सुन दियां। जिड़ा शोर ते हवा पर दूशन ही फलांदे ने, इस तो वाकफ ता सारे ही ने, पर फेर भी पता ने क्यों, अंजान बढ़न दी कोशिश केती जन दी है, जाए ना गलानु एमें, बिकार दी हैं कहके टाड़या जा रहे हैं, वाता वरनिक हालात बत्तों बत्तर बढ़न जा रहे हैं, सेथ सबंदी समस्यामा मेंच निस दिन वाद्धा हो गया, पर दुझे पास से आस्ती किरन बढ़न दे कुछ को ओ लोक ने, पिड़े पिछले किन्ने वर्यां तो इक भी पताका ने चला रहें, तिक कोई होर तामें परवार जो ना दी रीस्वी करन लागता है इना गल्लां तो मैंनों ख्याल आया, कि असी पिछली पहुत सालां तो इक भी पताका ने चलाया, साधे कुलों जे अजाईं गवाणली पैसी हुन्दे भी लिए, पर हुनता वातावरंदे बारी इनना कुछ पढ़ लिया, कि अजया कुछ गीतियां अपने आपने आपनों सूस करने, इस पक्खों सगो मननों तसली है कि चलो चो गिर्देरी संभाल चसी कुछ योगदान ता पाया, जो समान सी कूडे चो चुक के वेच देयां, उस तो मुर वर्तों वेच आउन वर्यां वस्ता बढ़ लिया है, उस वेचला कागस ते गता, कटो कट कुछ रुखा पढ़ दे हों करके, खुराग दिस रेंड सेंड बारे मैंनों काफी जानकारी प्रापत हो चुकी है, संतुलित ते पौश्टिक पोजन दे बारे में बहुत सुचेत हो बिना, मेरी आद्याप का मा मेरी लगन आल पढ़न दी बहुत सेफ्ट करने हैं, पहला दा मैनों कूड वारान या अत्तां बारे दिल्चस्क टिपणियां कार जाके मैं अपनी एक डायरी ची लिख लेंदियां, कई वर हैरान भी हुन दियां के इस तरह मैं वंसुवने जयोन कांग भी लेंदियां, पार्क दे सामने काले गेट वाले कार दे कूडे विच, उत्थो नेडे खाने दी दुकान दे खाली डबे आमी हुन देवे, जाहर है के बार दे पकवान खान दे बहुत शुके मैं, इस तो इलावाव फल सबजी आद दी वर्तों भी काटी कर देवे, क्योंकि उना दे कूडे विच इना दे छिलके ना दे बराबर हुन देवे, दुद दी काफी क अठका पता है इस परवार दी, सुटे होई खाली पैक्टां तो पता लगदाया, परतीत हुन दे के ना लोकानू संतुलत खुराक मारे कोई खास जानकारी है ही नहीं, आम बदे रुखवाडे का अर्चो परोकतों को जो विप्रीत किसम दा महौल मैं सूस हुन दे, इलोग दे चिलके भी नहीं निकले ना दे करो, दो दो दे खाली पैकेट काफी हुन दे हन, की फता रोज दैं भी बणाओ दे हन, निके बच्चे अनुखड़ाओने आमी लेके दंदेने, उन दे खाली डबे तेल फाफे चोन के असी अपनी बोरीच पालाने, एक दिन जदो मैं ग कुल कोई पटक के याद नहीं चलोंगे, बहुत शांती नाल साध की विच रहन देने, एक ह्याल भी मान चौंदे हैं, के टबरता वातावर्ने प्रती जिम्मेवार फोमिका निबार हैं, पीसी ओ वाले आंगे कर मिलया जुलया कूड़ा हुनदा, अंडे मेट दी वर्तों कर देने, बजार विच जो वन्स वन्न नम्केन समान काणनू मिलदा बहुत लेंदी हैं, आमियो दे खाली लिफाफे न दे कचरे चुन्दे हैं, अजिया समान बहुत हिसाब नाली वर्तना ठीक संजिया जांदा, इस कार्चु फळां सब्जियां दी सीमत जी वर्तों नज कोन्ने वले क्रीम जे रंग दे कार्च जड़े अंटी रंदेने, कुझ वदे रेस सफाई पसंद लागदेने, तेन दावे हारवी बिल्कुल वक्खर आई हैं, इना लोकाने कचरा सुनी तरानाल इक लिफाफे चु बंद करके रख्या वन्दा, ते अपनी निकीजी बगी गेट दे नेड़े तोपे बाढ़के नानु कुझ पढ़दे लिखदे वी विख्या है, मेरे ममी देले वदिया चाब ना के बहुत खोश हुन्दे हैं, ते चंगे-चंगे कपडे मेरे ममी नु दे दन्दे हैं, जेडे असी आप मशीन ते अपनी लोड मुतावक तद्वी कर लई दे हैं, पिछले दिनी उना मेरे लेक पीले रंग दा सुनेरी पा मार दा वदिया स्वाटर दिक्ता, ममी नाल मेरी पड़ा इदीगा लाम कर दे रहना, ते मेरा उत्षाव दोना इना दा पसंदी दारु जान, एक दिन मेरे ममी नु आखते, तीनु पड़ायां का सम दिनांचे आंटी लाजमी मेरे ममी नु कोई नमा गरम कपडा तो फिव जोड़ेंगें, उच्चे गेट वाले आंदा जदों वी कुडा चुपकन जाने आ, अंकल आंटी गेट दे कोली बया के नाश्ता कर रहे हैं, उना दा नौकर पाज-पाज के उना दा हुकम वजा रह नौकरता सेथ मंद लगदा, जया शायदो दे चंगी खुराक खान ते कसरत हुंदे रहन करके हुएगा, पर अंकल आंटी बहुत मोटे पा रहे हैं, इस कार्च पाटी आमी उन्दिया हैं ते, इना दे करू बहुत सारे वर्त के सुप्रन वले पांडे असी कठे करके, कचर पांडे चलागे जांदे आंटे उन्ज जय चंचे गलास ते कॉलिया आते सड़कां ते टेर लगे वेक लई दी हम, इना दमोड के बंदा कुछ नहीं ते जोके समय वेचे वाता वन दे कि दंबीर चनौती पीश कर रहे हैं, पर आम लोकी ते सोच के गाल टाल छड़ देने साड़े कले आंदे कुछ करनाल की पर रखता चला, इही मनोबिर्ती असल चो मुख कारण बन दी है, साड़े वेसले हम, विकसत देशां विचतां प्लास्टिक दे इस मस्यानों कुछले काफी अर्से तो गंबीरता ना लिया जा रहे हैं, इसनों हल करन ली, तरीके अजाद कीते जा रहे हैं, कुछ समा पहला मैं केते पड़े हैं कि इको प्लास्टिक जा बायो प्लास्टिक जो के पौद्यां विच्चों जमें गन्ना मक्की ते शकरकंदी आप तो त्यार कीता गया, वर्तों विच लेवना शुरू किता जा जोक्या, ए प्लास्टिक काम पौद्य जमीन उस ववदेरे उपजाव बणाउंगा, साड़ी देश वेच वी किदे किदे अजय वातावन आनु कोल प्लास्टिक बढाये जा रहे हैं, किन्ना चेंगा होई, जैसे वी वातावन बारे जागरू खोके अपने रैन सेंच लोडें दियां तब देदियां करिये, प्लास दी साम संबाळ इसनों नायाब तुफा जानके करिये, कदाचे ते न सुचिये के स्तरती ते देवातावन दी सुरख्या किसी होर ग्रह रिवासियां दी जम्यवारी है, कार जाके मैं अपने सारे विचार दादी मानल सांजी कर देयां, ताओ एक लम्मा हौका लेके आते है पुत्र हुनु वेडा बहुत बदल गया, काफी अर्सा पहला जदो मैं भी कामते जाया कर दी सां, लोकांदा जेन थीन हुन नालों बहुत साधा सी, कचरा भी उदों काट्ते हिंदा सी, प्लास्टिक दाता ना नहीं सी, दादी मान को जो रुखके फेर बोल देने, पुत् पर हुन तब नौटी पणे दा बोल बाला हो गया, मेरे बजुर्ग दादी जी कोई बहुते पड़े लिखेता नहीं, पर उना दा मेरी पड़ाई प्रते चाल सांब्या नहीं जांदा, मैंनू भी पड़ाई अपनी सप्तों वड़े दौलत जाक दिया, दादी जी दा उत् करन लाइक पास दे वहां, पन्वात, अगला लेख है, व्याहां दे सद्धे दे सद्धा पत्तर, चार पंज दहाके पहलां तक्ताई बन एह हुंदा सी के व्या शादी दे समारो ले, कोई सद्धा पत्तर जंकार्चों पवाई नहीं संजान दे, कोई लागी आदनू पेज के साक्स बनियां ते वाकफ कारां दे करांच सुनेहां पुचा देता जांगा से, इसे तरह सारे महमान दसे अनुसार मित्धी वे दिन ते, थांते पुझ के मौके दे शुबा बनों मेसान, मठ्याई जो की मुख तोर ते शकर पारे लड़ू जा मठ्या आदम दे सी, चोण दाते सुने प्रोग्राम हो जांदे सान। इसे तरह ना कोई अडंबर, ना फजूल खर्ची ते ना ही दिखावे दे कोई बहुत इस सबाब। पर इबाताओं ना वेलें दियाने जेडे हूता किसी होर सब्याता नल से बंद रख दे जाते लों। मौजूद्धा समेदे रंगां टंगा विच्ता इस ग्रे दिवासियां दा कोई सरोकार ही है। पुरातन समेदिया जैयां दख्या नुस्वी प्रम्प्रामा नाल। फिर जदों काड़ां दी चिपाई शुरू हो गईता चलो। साधा ते पछान रहत जे काड जिना ते लि मुठाई देनी रंग कर देते हैं। पर बिलकुल आम डब्यां विच पड़या सुनेयां होया है कि राजे महराजे ते वड़े डोग बेश कीमत सद्धा पत्तर ते मुठाई दे देन। अपने रुत्वेद अचे नमं दे आई है। पर मजूदा समेद विच्ता पता नी कि जमें ऐसी क्रम्ती कारी तर देली आई है कि आम लोग का विच्चों हुई काफी सारे आंदी जिमें होड लगी हुई है। मेंगे पारे ते सजावटी काड ते डब्य देन दे। अजकल काड़ां डब्यां उते सितारे, नाग, रिबन, गोटा किनारी, रेशमी कपड़ा त कदे पास्त है जिमें अंदरली समगरी नलों बारी दिखनूग देर यहमियत दित्ती जान लगती है। उन नकली लकडी दे सजावटी डब्य भी वरते जा रहे हैं। काड़वी एक दी था, कदे दो, तेर नहुं दे। इन्ने मेंगे डब्यां काड़ा नल सबंदत सोचन वड़ी गाले मैसूस हुन्दी है कि आकर एक सद्धा पत्तर ते डब्य दी किन्ना कुछ एर महत्ता हुन्दी है। डबाता कई वेर बंदा प्रापत हुन्दी हैं खाली करके कूड़े ची सुगरंदे। जबात तु वाद विचली समगरी दे खतम हुनता कर अखले आ जान् हुन्दी है उन्ने वेचता कोई साधा जा व्या हो सकता हुन्दी है कि इस वड़ मुले जीवन दे असल मुलते कदर कींता जो की तड़क पड़क हेट दब की न रहा जान। उन्जे भी मैसूस हुन्दा है कि निरापुरा पैसे दा दिखावा साड़े समाजेक ताने बाने ते बहुत नापकी ते मारू परबाब पारे। साड़े समाजवेच जिते आर्थिक असमान ताई नी पर तक है एक वड़ा हिस्सा जाए लोग हैं जेड़े अपना गुजारा ही मसां कर रहे ने। अजे विच दौलत दी नुमाईश उच्चे तुतानी जाप दी तंगी त तुर्शी हंडा रहे लोग मन मसोस के रह जांदेगां। कदे कोई मदवर्गी परवार अपने वितों बार जाके अपने लोकां दी रीज करन दे चकर्च पूरी जिंदगी करजे दी कुमन के रीचोने निकल सकते। चिकी दे इस बारे विचार जिकर करन योग जाते ले। मैं ता अपनी चादर दे विच पैर पूरे पसारना भी पसांदनी कर दे। किसे दोड विच शामल में। अपने मननू सोच समझ के कोई रस्ता चुणन दे चुकनना कर दे रही दे। सो गो अपने तु हेठा वेखिये था चानन होंदा है कि असी किन्ने पागावालियां र अठी करना उच्चे रुत्वेदा चेनने एननी पीड़ जाम बन्दा ता बिल्कुल एकल्ला गवाच्यान गोलेया ते फाल्थूजया मैसूस करन लगवाल अजयी हालात विच एक विचार्या नाल ता एवी हो गई कि उता अधी रात तक कई कंटे एक समारोधी नजर करके थक्ते हारे कार आई ते अगले देन मेजबान दा फोन आगया की गल्त उसी पॉंचे ने प्रोग्राम ते कल रते कदे इंज भी हो जाम दे कि किसे नूँ सद्धा देना मेजबान फूल ले जाम देना आम तोर ते इस तरहां छुटे होई लोग पिछो गिला शेक्वा कर द प्रोकत सारे कुछ दे संदर अप्च जे मैं चिकी दी गाल नाच तारी था है रचना दूरी जाते लिए किसे दे सद्धा देना पूल जान बारे वाक दिये सानूता जे कोई बुलाणा पूल जाये ते मैं कदे गिला नहीं कीता मैंनू तो सबो हम दर्दी मैं सूसन दियो वुचारे के ना मानसिक बोल सहार देने जै समया थी कई वेरिक मी नत कला चाड़ देने सद्धे पत्तर वंडरें विचे जे चिकी और अने अपने बेटे दा व्या किता व्यादी रसंता बिल्कुल साध्धा किती किसे बारले नू सद्ध्याई ने व्यान अस बंदत होर को विचे निका मोटा प्रोग्राम भी ने कीता अंडी गवंडी हैरान उना दे बेटे दी शाध्धी वारे सोंटी फिर पिच्चों परवार ने नमी व्याई जोडी दे स्वागत विचेक साध्धा जया समरो समारो देन समय करंदी योजना बनाली बिल्कुल सदारं कार्ड त नहीं सी उस बीबी ना परिष्थेदारी विच्चोंदे समारो दे वाव मी चिकी नुमिल करंदी से उन जोडों चिकी योदे कार पहुंची का पता चलेया कि उतक कदों दियो उत्थों कार वेच के जा चुके ने चिकी हक्की बक्की आख दी जेडे परवार बारे सनुई अभी नी पता के उनाने कार बदल लेया उनानु सद्धन दा की कोई पाव हो सक्ड़ है रश कौन लगते है चिके दी सोच अते विश्वास दे तनुवांग अगला लेख है विचकारला राथ अखबार दे संपात की पने दे विचकार चपन वड़ी रचना दा नाम पंजाबी विच्वी मिडल वजोन बहुत आम हो दिया पावे लफज अंग्रेजी पाशा दा है पंदा सोच दै पंजाबी विच दा इस लेख दी पचान विचकार जा विचला दे नाम नाली करनी बढ़ दिया पर चलो मननों तसली देन लिए क्या सकते हैं कि मिडल इस रचना दा उसे तरह दा नाम है जिवे के कोई भी खास नाम जासा डिसारियां दे नाम हुंदे लिए उन कोई बेखद गंबीर पाठक पढ़न दा शोकीन जा मिडल दा पर शंसक ए सोच के हैरान हो सकता है कि आखर इस ता मुद कि में बज्या होईगा कि में किसी अक बार दी परमानकता दा चिन बढ़े होईगा शायद किसी जहीन ते नवे इकली संपादक नों अपने अक बार नों इक विलखण चब परदान करन बारे सुझीता उने संजीद दाते पक दे मसलेयां दे एन विच कारी खलकी फिलकी लेक्त चाप दिती होईगी ते फुरना इक कमाल दी गल्गोर निबढया जारा के पाठकाने इनू परमाहुंगा रा दिता होईगा कौन नी चाहेगा चिन तामा पुमुक्ती आमे कुछ पला नहीं ही से मिटल वन सुन ने विशियां ते लिखे जांदेने एक दे लेखक दे निजी जीवन जा कारोबार नौकरी आधनल सबंदत कोई अपोल कटना किसे पुरातन जा मजूदा स्थिती ते व्यांग किसे और वाली हालत बारे खद्शा जा कन्सो ते कदे किसे गुजर चुके शक्स ता शब्द चित्तर भी हो सकता है पहली नजरे तैना विलक्षन रचनावां दा मूह हंदरा के विल रोचक या साध मुराद्धा जयाई परतीत हुंदा पर पिच्छोर चानना हुंदा है कि जो दिस्रिया हूं है ने इन निरा पुरा चलावाई सी असल जोदों वी सूजवान पाठक म मुद्धे चाड़ जन्द पाठक दे उदा सोय मंच खेडा लिया के चेरे ते मुस्कान खिलार सकता है उदी कल्पनानों खंब लग जान्देने कदे किसे दरपेश समस्यादा हाल लग पैंदे ते समझो के कुल मिला के उदा दिनी बन जन्दे अजो के पदार्थवादी य पाहत मैसूस कर दे उस्तियां सोखम पावनावां ते रू लई खुराक बन दियाने रिचना हां इना विच कारलियां दे होर भी कई किसंदे पर बावस्पष्ट तौरते वेखे जा सकते हां जेड़े अखबार वेचे लिखतां चप दिया हां उन्हों एक नवेतली दिख परदान करन दा सबाब बढ़निया पाठक जय अखबार पढ़न उतर जीदे हां आकर निरियां पुरियां खबराँ किसे भी समाचात पत्तर चपड़ियां जा सकते हैं कई तय तो तक आखधी हां कि अखबार पढ़न दा मुड मिडल तो ही बंदे हां ते इसे सधकाउ अग पाठकां ते वाकफ कारां दा उदे बारे की बुकरी किसम दा नजरिया बाण जन्दा उन्हों आपनू भी अपने विचारानू व्यक्त करके खोड़ा जे असास हुन्दा क्योंकि कई वार मनू बोज ला के सुप्रन दा कोई होर मौका ते जरिया उदे हाथाया इनुहुदा नाली होदे मनों बालते आतम विश्वास्च वद्धा हुन्दा इना विच कारलियां दी खोर खोगी वी है इच्चुप्च पीतेयां अपने पाठकनू भी है अपने मर्गी रचना लिखन लिखन लिपरेट दे रहन दे रहन अथे सी तरहां कोई अवल्ली शक्सिया दा मा आलके ना दी आखे लाके आजे यां किरता सिर्जंदेरा तुर पेंदे इस परकेरिया दोरान कलमकार दी व्यक्तित्तव दा इक नवा पाठूगड के सामने आउन नाल उस्ती अपनी आपनाल जानकारी विच्वीवादा हुन्दा को दांग रह जान दा अपनी इस नमी प् जिमें येना ता मुड बन्या जानदाय अग्ये हो जानदे नी कि लेखक पिछे पेरे दस्दे हानके किदर जानायं किनी दूर जानायं केडी गली केडी सडक वल मोमना कि आखर कित्धे रुखना इन विचित्तर कला केड़तां दे बारे चर्चा ते चिंतन करद्याँ क्याली मानति हावी हो रहा है कि इन दियां विता अपने परशंसका तो कई कोई आसा हो सकद्यानी जापदायना लिखतां दी इही तमन्ना होईगी कि सारे विच कारले रादे पान दी बने रहा उन्जे विचलारा हुंदा ता दुरुस्ती है पर चलतारना भी इसे विचार दी कुष्टी कर दी है तानुवार अगला लेख है चम्तकारी टेलेफोन किनी कमाल दी चीज है ना ये टेलेफोन आमिंगल बात कर दी है इस दी सिफ्ट मो निकल जान दी है कर बैठे अंदूर दुराडे रहन दे जानकारां पैना प्रामां परिवार दे मेंब्रां ते रिष्टेदार आधनाल सेज जही किसे विशेते विचार बिटांदरा हो जान दे है सुख सांथ पुच लई दिया है दुख सुख वंडा लई देने समझो कि अद्दा को मिलन वरगा ही हो जान दे है कई दे बन्याद चिंता फिक्रातों खेडा छोट जान दे है कई वार किसे कुल जाननों दिल कर रहे हुंदा पर बंदा किसे मजबूरी वस जानी सकदा ता जय विच टेलेफोन ते गल बात करके काफी होसला मिल रहे हुदास होया मान मुड़ खेड़े चारक के एक नवेकले हुलासनाल लब्रेज हो जान दे सारी काइनात खूब सूरत जापन लाग पैंदी है पूरे वजूद चि जिवें नहीं उर्जादा संचार हो गया होई एक गल यकीन न लाखी जा सकती है कि जदोंगा टेलेफोन जीवन चाहिए जिन्दगी पहला वर्गी नहीं रही इस ती नक्ष नोहारी बदल के रख जती है इस त्रामती कारिकाड में कोई तिन कु दहाके पहलां तक जदोंगा जे जिन्दगी वेच टेलेफोन आम नहीं सी होंदा उदोंगी कामता सारी हो रहे संच इही कह सकते हैं कि बड़ा सोना गुजारा हो जान्दा सी उदोंगी काई मोक्य जीवन चाही होंगी जदों इस जन्तर दी अन्होंच सदकासानों काई वार वद्धू दी खेचल करनी पई होएगी मैं जदोंगी अपनी जिन्दगी टेलेफोन को पहलां वड़े वेलेनू चे तार दीयां तमेनों ओ दिन चाटी आदा आजान्दा जदों इक दिन देर शामनों मेरे वीर जीनों सननों इक रिष्ते दार दा सुनेया देनली किन्नी दूर ओना प्यासी उना दिना ज आमी एवी हो जान्दा सी किसी करों चेचे तोरते त्यार होके पिसे दे कोल जाना त्या गोस करों गेर हाजरोना मेजबाननू वी जदों पता लगणां थे जान वाले नू वी दो आंते रानू बोद मायूसी होना उन्ज कई लोगा जोके समय वेच वी टेलेफोन दे इस्तरा मरतों ना करके अपने आतनों इस सुहुलतों वांजिया करलां देले पर यह उना दा निजी मसला आखर एक दिन अलेक्सेंडर ग्राम बेल दी चमतकारी का टेलेफोन जो दो जिन्दगी च आई गया तो मुड़ वेचे बहुत सीमत तामे तामे करां चाया उद लोकी एनू राखमां करवा के कई-कई साल उडिक्या कर दे सन ते जिस देन फोन लगणा कार्च उत्सव वरगा महाल बान जाना इक-ईक करदा फोन नंबर खबरे कित्थे कित्थे फोन जाया करदा सी कदे कदाईंतां जिमें देश दे हर कोने वेच आन गवांड दे लोक अपने नस्दी कियां ते रिष्टेदारानों ये नंबर दे दन दे सन कोई सुनेया आद देन ले समझो के पाई चारग सांज नू टेलेफोन ने एक तो बत तरीके रही पकेरा करन दी कोशिश के थी इत्थे एक वाकफ निर्मल पैंजी दी दसी होई पुराणी गाल चेते आ गई है उना दिनाज पैंजी दे कार नमा नमा टेलेफोन लग्या सी एक दिन उना दे कारे सोच के गई कि काफी अर्षा हो गया पैंजी मिले ने गुमता उस समय महमान वाजी चरुजे वे दो तिन जने बैठे सान कोई फोन करन लई थे किसे दा फोन कितों दूरों आना सी ओनु करूं बुला के लिया सान क्यों चोड़ उना देस बंदी ने पहला फोन करके जया करन दी तकीद कीती सी जदो पैंजी प्रोणयानु तोर के वे ले होयता आपदे अजकल ताजी बस पुछोना आया गया ही बड़ा रंदा इस फोन करके आप ता पता नहीं असी एदा किनना कु लाब लह रहे हैं पर होर नानु ज़रूर बहुत सूहलत हो बिया फिर विचारे पैंजी ने खुलासा भी केता उन्गता ना कोई खाण पेन दा टाइम रहा ते ना ये अराम करन दा की पता किस विड़े किसे दा फोन आ जाये तो उन्हों करो बुलाण जाना पुड़े एक कदम ता उन्हा दे स्टेपनी ते हसा आया पर एक गल्ला सुनके उन्हा नल में दिलों हुन दर्दी मैसूस कीती थी उन्हा को जताई भी सही फिर उन्हानों हौसला देनली में आख्या हुन जी सोचो लोग की किनिया असीसा दिन दे होन गे तो न इस ते निर्मल पे आं जी बड़े कंबीर होके बोले अख्या काम मैं जी ये निया सीसा लेना ये ते चंगा होवे जे लोग की दुझे बंदे दियां पावनामा के मुश्कला दे प्रती वी समवेदन शील हुन उन्हा दे कथनों दों जापया ता बिल्कुल दुरुस्त सी समा पाके वदे रेकर अंच फोन लग गये ते सनल जन्दगी काफी सुखाडी भी होगे किनने काम बंदाकार बैठे इने परेचाडन दे सम्रत होगे होर तो होर बच्चियानू अपने जमातियां तो स्कूल दा काम लेना भी सोखा होगे तागस दी बच्चत करन ते अंगेंत रुखानू कटे जानतो रुखन वेचुई बोड़ा योगदान पाया ऐसी अंतर लोकी चिठियां पत्तर काड आदी थां इदी बर्तों कारके मित्रा देस बनियानू सुने ही देनू पर जी देन लागता हो समय दी बच्चत जो किन्नी हो जान दी है ते फिर खात दे गुम होण दी कोई फिकर में नमे वरे जनम देन साल के रा दिवालियाद दे शुब इच्छावादा वाहक वी इसे टेलिफोन नू बना लिया लिया इसे बहनेक दूजे दी अवाज सुनके अपना तुदाय सास हुई वदेरी मैसू सून लगते है फिर दी बेलोडी वर्तों दे चर्चे वी आवमी हून लगते कज्याने नू समालंगा अउन दे साधन वज्वापने किसे वाकुफ नालनी गूणियानी अंगल्लंगपा मार के वर्तन दारू जान दी बनाले खास दौर ते और्ता मुलोई सुप करंदी बेलोडी वर्तों देता चुपकले भी बाहिए अंग्रेजी दी परसिद लेखिका वर्जीनिया वॉल्फ ने इस टेलेफोन वी बहुत रौचक पर बड़ी गंबीर वार्ता लाप विच विगन कॉण वड़ा यंतर आखे वैसे गल्ब काफी हाथ तक साच्ची आखी जा सकती है क्योंकि कई वहरे अपने नाल भी था वापर की जानदा है कि तुसी किसे बंदे नाल कोई गल्लां करन्च बहुत दिल्चस्पी लेरे हैं उन्दे हो ते अचानक टेलेफोन दी खंटी वाज बंदी है चंगी पली संजीदा ते आम जी वार्ता लाप्ती कड़ी है सी टूट दी है ति कई देर तम उन्दे गल्ल उस गड़ी वल फेरा पौंदी ही नहीं फिर जदों पिच्छों कदियों मौका ते ओं बंदे कठे नहीं हुंदे तक कोई रहगी गल्ल चेती आके बंदे नूँ विचे अन्जय कर जांदी है उन्ज किते वी पड़नू मिलिया के ऐलेक्जेंडर ग्राम बेल ने आप अपनी इस काड़नू पड़न वड़े कमरेज कदि नी रख्या सी उदा विचार सी के टेलिफोनों दे विज्ञानक कम्मा विच खलल पाएगा ग्राम बेल नूँ मनुखे त्यास विच सब्तों प्रबाब शालीज शक्सियतां विच गिनेया जांदाया पर जदो तू जिंदगी विच मुबाइल फोन आया इने साधे रोज मररा जीवन के समाजिक टांचेते और क्या से प्रबाब पाएगा यकिनन जदो अलेक्जेंडर ग्राम बेल ने टेलिफोन विजाब कीता होएगा तो उस कभी सुपनेची नहीं सोचिया हुना कि कोई वेड़ा आयेगा जदो एक कोई ना पक्खी टिपनियां दा सबाब जा फिर एक मुसीबत भी बढ़न दी हाद तक चला जाएगा इस गलू मुनकर नहीं होया जा सकड़ा कि इस फोन चे कई गोन जाए हां जो दूसरे स्थिर फोन चे नहीं लोकी एनू कोई सुनेया जवेशों बिच्चावाद पे जली को वार वर्त के कामन बेड़ा देने इकोर वड़ा दे है किसे बंदेनाल कदे ते किते भी संपर किता जा सकड़ा तो बीकर अंच काम करन वालियां आख बार वाले आज सबना कोड़े दी मजूदगी ने कोई सुनेया देना काफी सौखा बड़ा देता है इनू कोल रखन वाला वी कदे अचन चेत लोड पेंते दी वर्तों कर सकड़ा परामत और ते जिस तरह मुबाइल फोंदी वर्तों हुंदी वेखी दिया उस्ते बंदेनों कदे निराशा मैसूस हों लग दिया कदे पुविखदी फिकर लग दिया कदे हासा भी आउंदा जिवे इसनों हरी कदे कानना लगया वेख लई दै जाबदा हुंदा है जिवे बस हर पासे इसे उठकरन दी हुकुमत हुए सड़क ते तुरे जानने हां किसे वहानों चलाओं दे हून समय बस ना रेल गडीट सफर कर दिया किसे तादमिक स्थांते बैठे हां पर ती तुर्णा जोई सब्सक्राइब अहम एक मोबाइल फोन है बंदे दे अपने अपने नाड़ों हुए होर ता होर आजकलता दे आपकानों विद्यार्तियां तो भी कई वार मोबाइल फोन बंद करवान दी नो बता जाना है कई वारता बंदाएव एके दंग रह जान दा कि कुछ लोग की जन तक थावां थे अपने मोबाइल फोन ते कई निज्जी मसलेयां जा कारों वारस बंदी उच्ची उच्ची गल्लां कर रहे हुँ ले कदे रेल गटी जा बस्ट्र सफर कर देयां नालदी स्वारी से तरा लगातार उच्ची सुच कई वारता एमें बेलोडी जी जापदी वारताला फोन ते जारी रख दिया इस ती लोडों वद वर्तों नाल सबंदत कई रोगांदा जिकर वी पड़ननू मिलदा एरंदर कईयानू मुबाइल फोन ते गाणे लाके सुननन दा जन्नून हुन्द जो के नालदी सुवारी दिले कदे असुपदा दा सबब बन सकदर उन्च जड़ा फोन ते इस ते आरबाजी करंदार जाना हुगी था किसे उप्रोपता दे हकां दी उलंगना हिया दूसरे हां दे हकां दे लोड़ां प्रती सोहेर्द ते सम्वेदन शील हुना किसे भी सब्यास माईदा पहला जाना मुबाइल फोन दी चर्चा कर दया मैंनों अपनी से लीची कीनल पिछे जवापरी कटना चेते आ दिया जो दोनों अजे तिन चार दिन होई सान अपने फोन चे पैसे पुआया उदे फोन ते एक सो रुपए हो जमा होंदा सुने आया उसने आ पढ़के हरामता हुई पर उने सोचया कि शायद कंपनी दी कोई नवी स्कीम होनी है जिस तै तजया हुए पर कुछ समय बादी उनों इक अंजान व्यक्तिदा फोन आया जिनने दस्या कि उदे बज़ुर्ब किता जी तो लेखे ना लो दे फोन नमबर ते पैसे पवाई सन उस बंदे ने चिक्की नों वापस अपने फोन चे पैसे पवाण दी बेंती किते चिकी ने अपने पती नों पेज के काम उसे समय करवा देता पिछो हस की अगली लो जी उन कदे काम भी करना पैसकते दुनिया हुन वैसे इस होन तो अग्गे इमेल वर्टसाप अद्वलतुर पही है ते तरक्की तैसे तरह बादस्तूर जारी ही रणी है पर यह जुरूर ऐसास हुन दै कि हर नमी काड़ दी सोजस लीके ते हिसा अपनल कीती गी सुचजी ते संकोचमी वर्टों ताउनों इक वर्दान साबत कर सकती है साधना दी बे लोडी वर्टों ना अपने हेते चुन दी है ते ना ही दूजयांदा कुझ सुवार दी है इस तों गुरेज करना है चंगा तन्वाद अगला लेक इस जीवन दी रंगली वाट ते तुरे जान्देयां बे शुमारत जर्बिय जय हो जान्देने जिडे किसे नूता एन नगूने ते नाजिकर योग जाप सकदेने पर किसे दी चेतियां विच सदाली वसके कोपह नेरे विच टिम्टिमोंदी किनी केजी लोवांग लिश्का मारदी रंदेर फिर समय दी लंगन नालेना पुल अन्बवानाल सबंदत चेरी चेतियां विच तुंदले हो जानदे बावजूद उनवलों की ते कमाली चमकता जाप दया जिविन निरंतर होर पर ज्वल्लेत होई जारी होई इना विच्चों पोती अजय शक्स होंदेने जिना नाल बंदेने इस जीवन काल दोरान गालबन दोबारा रूबरू होना भी नहीं हुंदा इस गलनू वापरियां दो दहाके तो पररसा भी चुक हैं पर गुणातमक पक्खों अजय भी ये नमी नकोर जाती है तेरी परसंगकता अजोके समया विच सुकों वद्धी हुई है उद्धो सद्धी बेटी के विल पांजगू साल दी सी ते स्कूल दी मुढली क्लास्ट जान दी से असी आप योनों स्कूलों लेंदे छट दे सी एक दिनों दे स्कूल अचानक छुट्टी होगी उद्धों जे टेलेफोन कार्च है नहीं सी वो वचारी स्कूल दे गेट को लेकली खड़ी ते एक रिक्षा वाड़े दी नजरों से पैगी उन्हें बेटी कोड़ों पुच्छया कार्दा रस्ता पते कारो थो नेड़ेई सी ते बेटी ने हांच से रह लाया उस नेक इंसान जाँ फृष्टाई आखा ने साधी बेटी नों रिक्षा दे बठाया कि साधे कार्दे गेट ते चाड़े के बगायर रूकेयां चला गया। मैं ती इन्हों इस्तरा अचानक आई वेके पुचप की रह गई। फिर बड़ा दिल करे कि उस रिक्षे वाड़े नूं कोई पैसे किराये ते नाम बज्जों भी दित्ते जान। पर इस सद्ध राजव पर इस सद्ध राजवी मान विच्ची तुरी फिर दिया। तकरीबन पांजवरे पहलां गर्मीने दिनांच मेरे पती थी मैं बास राइं पट्याला गया। मेरे पती अजे बारी सद्धी आं ठिक्टां ले रहे सान। अब मैं बास दे अंदर जाकी सीट दे बैठकी। बंदे ने नोट ना फड़े आते चाटे आतके बास टो उतर गया। मैं छुट्टे पैसे लेके आया जी। जदो मेरे पती आये ताउनों कुल दासना नोट है सी। कुझी समय वेच ड्राइवर भी सीट ती आके बैगया। मैंनू चिंता के बंदा नहीं आ रहे है। मैं प अच्छे सोच दी रही कि जे बस चली जान दी ता उस विचारे दे पैसे रह जाने सन। पर हैरान सांग क्यों पक्खा मैंनू ही दे के चला गया सी। बगार इस गल्दी प्रवा की प्रया। उसे दिन पट्याले पॉंच के जित्थे जाना सी उत्थों ले यसी रिक्षा ल पड़े ने कई वार पुच्छन दे बावजूद पैसे नहीं दसे यही आके जिनने मर्जी दे देना जी। मंजिल ते अपड़के फिर पैसे पुच्छे पर इस शक्स ता होगी जो आपसी। जदो पैसे देता आक दा एता तुसी बहुत ज्यादा दे देते जी। वैसे द पैसे ने के नमे बंदे नूं का कटन लिया क्या। क्योंकि जड़ा बंदा पहला ही काम करदा सी। तो किसे कारण ववास आ नहीं सी रहा। जदो नमे माली ने काम खतम कर लिया। तब पैसे पुच्छन दे आक दा कोई गल नी। जिनने मर्जी दे दे दे।। बहुत लवाई ना। नहीं नहीं यह था बहुत ज्यादा नहीं करना की है जी। दो रोटियां ही था खाणियां नहीं। तुसी मैनों चाप आने भी तप या आया। पर चलो एक दो बार कैन ते लागया। बड़ा सबर संतोख वाड़ा होंदा पर बाफ दे रहा सी उव्यक्ति। असल च जेंग्यां होरवी कई कटनावां यादारेयाने जदो किसी अजयाई किर्ती बंदेने अपने बे हद सोज सिलीके वाड़े संतोष्ट नेक्ते द्रिया दिल होंदा परमान देता। अजोके समेच जदो मनुखी विहारोते पदार्थ वादी सोच पारूवे। ते कई बहुतेरे साधना वळयानुवीत होर दे होर दी लालसा दी गार विच खुबे अक्सर वेख लई दैं। ताएं उधारना किसे चानन मुनारे तो कटनें जापती हैं। इस ग्रैते मनुखपण के आई होन दे मायने मैसूस हुन दे के इना लोकां दे जेन विच बिल्कुल स्पष्ट ने एक कायनात शायद इना सदकाई जगबग कर दी पास दियो। अगला लेक नमे वरे दे संकल्प रोज मर्रादे जीवन्च विचर्दियां आम तौरते मैसूस ताई ही करीदें के हर पल ही निविकला हुन दें। तेसे सदकासी वन सुवनियां कटना मादे दरपेश हुन दे रन दें। समेदी तम वैसे मुढ कदीम ते मन्नी हुई फितरत है के कदे निचला होके बैना जान बाई ने। उन्ज जे सोचया जावे ते समेदे सुबादा एक गुण है ता काबले तारीफ ही। जे किते वी मनुखा मांग कदे किसे नूडीख के ते कदे किसे दा साथ लबदा फिरे जा किसे दे आखे लाखके अपनी रफ्तार मद्धम तेस करी जावे। तांग की उपलब्दी हुनी सी स्कूल नशर करन न। कदे हार हम के बैट जां सोई जावे ता कित्थे पौन जाना सी ये लूँ अजय वेच ना कोई समेदी विलखन पचानी पड़नी सी ते नाई महान दार्शनिकान चेंतकान लखारियां दे ते हासकाराने इदियां प्राप्तियां दे सोले शांदार लफसांच गोने सान। समेदी से अपनी हितों वेच निरंतर तुरे जान दी आदत सदकाई इक खोर नमावरा सादे सान्मोक पेशोर्यां ते जदों भी नमे साल दा जिकर हुंदायां ता पतनी क्यों मनवेच आप मोहारें कुझ नमे संकल्प करन दा ख्याला जांदायां संकल्पां दी गलतों लमा अर्शा पेलां पड़े एक चुटकले दा जेता आलेयां एक सजरे साल दी स्वेर नुई कादमी अपने कार विच मेस ते बैठा एक कागस ते गम देवता नाल कुझ लिखन चुवेयास्त सी ओधी पत्नी ने पुछया ये की लिख रहे हैं नमे साल ले कुझ संकल्प लिख रहे हैं ओधी पत्नी ने चाटल मारी खोली ते विच में काबस कड्या योने पति नुब खाया ते आती तो अनुहोर सूची बणा ओंदी लोडनी उसारे पिछले साल दी सूचीच लिखे वेड़ें। साचता ही है के असल गाल संकल्प करके उना ती अमल करन दी हुन दी है। ए परकिर्या महज एक रस्मी कारवाई बढ़के नीरा जानी चाहिए। इस ग्रैते मनुख बढ़के विच्रंदे मौके दी प्राप्ती हो जानां कोई दिंगूनी जई अखोले कार देन वाली कटना नहीं। अजया वापरंदा एक पर्योजन है। मनुख एक समवेदन शील ते वो वेक शील प्राणी है। इथी मौजूद सारियां जूनां विच्चो सर्बोत्तम। इदी हाथवास काफी कुछ कर सकन दी समरथा है। बलके बढ़ियां आसानी कुद्रत नों इस्तो। इए मनुख जीवन ता समझो एक मिशन है। कुछ पर्वावशाली प्राप्तियां कर सकन दी। ते मौजूद्धा रैन ते हालात नों कलना नालों बेतर बनाऊंच अपना योगदान पाउन दा एक सुनेरी अफसर। ते कुछ चंगेरा करन दे संकल्प करन लई। नमे वरे दी कोई वक्री एहमियत वी नहीं। अजे फैसले था बन्दा हर मीने हर दिन हर पल करदा रह सकता है। पर क्योंके चंगे काम करन लई था सुबब बहान्यादी तलास्ट होई दै। इसलिए नमे साल लोगी सजरी थे गंबीर फैसले करन वास्ती एक दुरलब मौका समझया जा सकता है। नमे वरे दे शुरू होण तो कुछ दिन पहला मेरी पुराणी से लिच्ची की आगए। चंगा कीता तुसी आगए। नमा साल लोग वोले। अपपा भी कुछ नमे संकल्प करन दियां गल्लां करिये। मैं खोश हो कि आख्या है। इस सुवार की वक्र है। अपपा आज तक ताय जया कुछ किता नहीं। मैं ता हर रोज ही नमे फैसले कर दी रहनी। इसे तरह कर दी ता मैं भी यहां। पर पताय है। देशां वे देशां जिके नर्वाज नमे वरे ते कुई निर नहीं करन दा। मेरा ता बहुत मान कर दा है। स्वारसी भी कोई नमे संकल्पां दी सूची बनाई है। मैं दिल दी इच्छा प्रग्टाई बास फेर कीसी असी दोहाने राल के कई गंबीर मुद्ध्यां थे बारे चर्चा कीती थे छे तीक चंगी पली संकल्पां दी सूची त्यार कर दे। चिकी आखदी ये सूची असी अमल करनली बनाई है ना नाके केवल सजावर्दी मकसदली बिल्कुल जेगे। ये थे मैं उसी सूची विच शामल कीते फैसलेयां बारे आपदे नाल विचार सांजे कर रहे हैं। जे असी अपने मजूदा तौर तरीक्यां ते जियोन टंगांदी गमेरता नल पर चोल करियें। तब मैसूस होएगा इस ग्रय ते जीवन पदन उच्चा चुकन पिश्रख्यत बनाई है। कई तब्दीलियां करन दी लोड है। सब तो पहलां ता जापता है के सानू समय दी कदर करन बारे सुच्चेत होना लाजमी है। असी वेख ही रहें यांके पिशला साल भी के में खांबला के उड़ गया। पता ही नू लगया। साड़ा जीवन इक गिणया मिथ्या समाई था हुनदा है। जेड़ा समाँ बीत गया हुन मुड़के था होना नी किना चंगा लगदा। जे समय नू बेश कीमती ता जान के दी कदर किती जावे। अपने ते दूसरेयां दे समय नू अजाई नांग वोनां किसे दी उचेरी सूज बूज दे निशानी मन्या जाएगा। सिखरानू चोन दा एक महत्तपूरन तरीका समय दा सदूपयोग करना भी है। असी सडकां ते आमी बगैर सोचें दरोग दर्कूडा कचरा सुटन दे आद दिया। जिते खिलार सेथ देले मुश्कलां खड़ियां करदायां उत्ते ये साड़े चंगेपले देश ते आड़े द्वाले दी दिक नूवी विगाड के रख देंदाया। असी आमी दुझे देशां दी साब सुफाई दे बारे बहुत चर्चा करदेयां। परे नी सोच दे कि असी खोद इस गल प्रती सुचेत होके एमपो मिका निबा सक देया। जन्तक थावानू साब सुत्रा रखना साड़े फर्जान शामन ने। इस नल साड़ा ते साड़े देश ता अक्स किन्नावधिया बढेंगा। विक्सत देशां दे लोकां दी सारे कानूनना दी एम चंगी तरां पालना करन दी आदतनूवी साड़े देश्च बहुत सरायां जन्दा है। किसे दी सिफ्त करनी ठीक है पर एही पर्शंसा सानूवी ता बहुत सुखावेगी। विशर्तियसी आपोन वर्गे बनके उना दी चर्चा दा विशा बनन दा मान प्रापत करी। इस लबबत देले इसानू किसे दी मुथाजी नहीं लोडींदी। केवल अपने अमल ही टुक्वे बनाऊंदी लोड है। इक अनूशासन विच रह कि विच्चरना किसी दे अपनी ते नाली सारी समाजली बड़ी लाहे वंद पिर्त हुन दी है। वातावर्ण दी हालते स्वेले खतर नाथ हाद तक विगड़ चुकी है। ये तासी सारे जान देहिया। उस जोन पर्त विच छेद हो चुक है ते इस ग्रह ते जीवन दी होंद नूँ ही खतरा बढ़ियां पिया। पर इस सब कुछ दे बावजीूत जी हालात बित्तर बन सकदे ने। जी असी अपने तौर तरिक्यांच फौरी तबदेलियां कर लें। रोज मर्रादे जीवन्च निके निके बदला करने को ये संभव कारज नें बलके अजया करना पा मान भी गल हो सक दिये। प्लास्टिक ते पॉलिथिन दी संकोच मी वर्तों बारे वी सुचेत होंदी लोड है। किसे चंगे कामची योगदान पाके का दुत्ती संतुष्टी दाया सास आप मोहरे सड़ी चोड़िया पेंदर। शोर परदुशन दे प्रते वी बहुत चौक सोंदी लोड है। किसे वी मौके दे हालत वेट बे लोडे हो अनव जाके। उच्चा संगेत चलाके जां किसे वी होर जरिये शोर पैदा करंदा सबब नाम बढ़िया जावे। पटाके चलोण नुवी खुशी जार करंदे साधन वजूं वर्तंतों गुरेज करना समेदियां मुख लोड़ां वेचों इक है। ए सब गल्लां रोगानू सदा देन दा ही कारण बढ़िया ने ते सुवार दियां कुझ ने। अपने नित देहाडे दे विहार वेच सिलिक के ठर मेते दुजियां दे हकां दे प्रती सतकार दियां पावनामानू तुक्मी थां देन नल महौलनू कफी हत्ता खुश गवार बनाया जा सक्रे। अपने फर्जां प्रती जागरू खोननू स्वय माननाल जोड़या जा सक्रे। कानूना दी बगार किसे किन्तू प्रंतू दे पालना करना एक सब्वेक समाज दी निश्यान दी है। अजय वर्ताओ नाल कारते बाहर दोहां ही थामाते काट तो काट मुश्किलां दर पेश होन दी सम्भावना उजागर हो जान दी। बिजली पाणी दी वर्तों बहुत सोच समझ के करन दा वेला होन ते अज है वर्ना देर वी हो सक्रिया। एवड मुलियाने अमता हन की बणेंगा जिकरस इना नुवजाईं गवाण दा अपना सुबार ना चड़िया। साधियां आउन वालियां पेडियां कोडवी था पोवेखले कुई आसा होन चाई रियाने। उन्हु जग मगोंदा रखन देले। उन्ज साधिवीचो कोई वी ओना देरा हनेरे बनाओना ता लोच दावी नी होएगा। उपरोकत सारीयां गल्लां तो इलावा होर वी कई निके वड़ी मसलेयां दा चिकी अगे जेकर होया। आन्त विर चिकी हसीरे क्यान लगी। जिनिया गल्ला पहुणे कीतिया निहीं। इन अविचो केड़ी नमिंग गल्सी। सब ओही पुराणियां ते कई वेर दोहराईयां होया। निर्संदे है ता इसाचे। परचलो फेर भी एकवार मुर्चे तार्या बंदा जोश ते लगननाल जुट जांदर। कुझ चंगेरा करन वेच। अर्थपूरन गल्लांदा दोहराउ करननाल निश्चा होर द्रिड हो जानदी आस्वीता पकेरी इंदी है न। चिकेने से विलाके मेरे स्विचारनाल सैम्ति रग्टाई। तनवाद। जानदा च्मा चई ऊंब करनका अजुचार होगराब हर्थफ। झाल झाल